नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका रिक्रूटमेंट जॉब यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आईआईटी मंडी मतलब Indian Institute of Technology Mandi की तरफ से यहाँ पर बहुत सारी पोस्ट निकल के आ चुकी है दोस्तों नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कौन कौन सी पोस्ट है, कितनी सारी पोस्ट निकल के आ चुकी है, सैलरीज क्या मिलने वाली है, आपको फीस क्या लगने वाली है और कहाँ मतलब कब तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हम लोग आज की वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिए। तो दोस्तों चलो देख लेते हैं डायरेक्टली Official Notification पे। तो चलो मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ Official Notification. तो आप देख सकते हैं आपके सामने ओपन हो चुका है Official Notification IIT Mandi 175075 का, हिमाचल प्रदेश की तरफ से निकला हुआ रिक्रूटमेंट का ये नोटिफिकेशन है। दोस्तों यहाँ पर हम लोग शुरू से ही देखते हैं प्रारंभिक तिथि, मतलब जब से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं ओपनिंग हो चुका है 5 मई 2021 को, आज है 6 मई 2021, मतलब एक दिन हो चुका है। कल से यहाँ पे फॉर्म भरना चालू हो चुका है, आप जरूर अप्लाई कर दीजिए। और लास्ट डेट आपको यहाँ पे देखने को मिलती है दोस्तों 4 जून 2021, मतलब एक महीने का यहाँ पे कालावधि है। आपके पास करीबन एक महीना बचा है, तो आप ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। दोस्तों ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मंडी की तरफ से निकली हुई बहुत सारी पोस्ट है। कौन कौन सी पोस्ट है चलो देख लेते हैं। आपके सामने ओपन कर देता हूँ। देखिए ये जो पहली जो पोस्ट है वो टेक्निकल ऑफिसर की है, वर्कशॉप सुप्रिटेंडेंट के तौर पर, और उसके लिए जो पे स्केल है मतलब सैलरी जो मिलने वाले आप देख सकते हैं 56,100, मतलब छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। और उसके लिए दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर आपका एज लिमिट 40 के ऊपर नहीं होना चाहिए। <clears throat> दोस्तों ये अनरिजर्व कैटेगरी होता है, बाकी जो रिलैक्सेशन है एज पर गवर्नमेंट रूल आपको मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो पोस्ट है वो एक पोस्ट निकल के आ चुकी है जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। दोस्तों सेकंड जो पोस्ट है वो है स्पोर्ट्स ऑफिसर के लिए, और स्पोर्ट्स ऑफिसर के लिए यहाँ पर आप देखेंगे तो सैलरी लेवल जो है, पे लेवल जो है सेम है, छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक यहाँ पे आपको सैलरी देखने को मिलती है। और यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो भी यहाँ पर आपको मैक्सिमम एज लिमिट 40 ईयर्स दिया गया है, मतलब 40 साल के ऊपर आपका एज नहीं होना चाहिए, तो आप ये अप्लाई कर सकते हो। टोटल एक पोस्ट है वो जनरल कैटेगरी के लिए है, मतलब टोटल अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एक पोस्ट निकल के आ चुकी है। दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो जूनियर टेक्निकल सुप्रिटेंडेंट की तौर पर पोस्ट है, और उसके लिए जो सैलरी मिलने वाली है वो है 35,400 से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक। और इसके जो एज लिमिट है वो है 35, मतलब 35 ईयर्स मैक्सिमम एज होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। और पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर कुल मिला के 5 पोस्ट निकल के आ चुकी है, उसमें से एक पोस्ट है एससी के लिए, 2 पोस्ट है ओबीसी के लिए और 2 पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, मतलब ओपन के लिए। तो कुल मिला के यहाँ पर 5 पोस्ट निकल के आ चुकी है। <clears throat> दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो जूनियर सुप्रिटेंडेंट के तौर पर निकली हुई पोस्ट है, उसके लिए सैलरी भी देखेंगे आप तो देख सकते हैं 35,400 से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। और एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट भी यहाँ पर मैक्सिमम दिया गया है 35 ईयर्स, मतलब 35 ईयर्स के ऊपर आपका एज लिमिट नहीं होना चाहिए, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। टोटल पोस्ट निकली है 6, और उसमें से एक है एससी के लिए, दूसरी है ओबीसी के लिए 2 पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 पोस्ट और अनरिजर्व के लिए 2 पोस्ट है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको 6 पोस्ट देखने को मिलती है।
दूसरी दोस्तों अगली जो पोस्ट निकल के आ चुकी है वो जूनियर सुप्रिटेंडेंट राज्य भाषा के लिए, और उसके लिए दोस्तों अगर सैलरी की बात करें तो पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक सैलरी यहाँ पे देखने को मिलती है। और एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर thirty five years age limit दिया गया है मैक्सिमम, मतलब आपका पैंतीस साल के ऊपर आपका एज नहीं होना चाहिए। बाकी एज रिलैक्सेशन जो है वो एज़ पर गवर्नमेंट रूल मिलेगा। और दोस्तों इसकी एक, एक पोस्ट निकल के आ चुकी है जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो जूनियर इंजीनियर सिविल के तौर पर निकली हुई पोस्ट है और जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए यहाँ पर जो सैलरी मिलने वाली है वो है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये। और दोस्तों यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर आपका maximum age limit thirty five years होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। और टोटल पोस्ट है तीन, उसमें से ओबीसी की एक पोस्ट है और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए दो पोस्ट है, तो कुल मिला के तीन पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए है, टेक्निकल के लिए। तो उसके लिए सैलरी की बात करें तो यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेके इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक यहाँ पे सैलरी देखने को मिलती है। और एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर आपका तीस साल के ऊपर एज नहीं होना चाहिए, मतलब मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर थर्टी ईयर्स है। और टोटल पोस्ट निकल के आ चुकी है चौदह, मतलब फोर्टीन, और उसमें से एस सी के लिए दो पोस्ट है, एस टी के लिए एक पोस्ट है, ओबीसी के लिए पाँच पोस्ट है, ई डब्ल्यू एस के लिए दो पोस्ट है और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए चार पोस्ट है। कुल मिला के चौदह पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलती है। और जो लास्ट की जो निकली है पोस्ट वो है जूनियर असिस्टेंट की, और उसके लिए सैलरी की बात करें तो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक यहाँ पे सैलरी देखने को मिल रही है। और एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर maximum age limit thirty years दिया गया है, मतलब तीस साल के ऊपर आपका एज नहीं होना चाहिए। और कुल मिला के बारह पोस्ट निकल के आ चुकी है जूनियर असिस्टेंट की, उसमें से एसटी के लिए दो पोस्ट है, ओबीसी के लिए चार पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो पोस्ट है और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए चार पोस्ट है, तो कुल मिला के बारह पोस्ट है। तो दोस्तों सब टोटल मिला के अगर बात करें तो यहाँ पर 43 पोस्ट निकल के आ चुकी है, जो कि अच्छी खासी पोस्ट है, आपको यहाँ पे ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। दोस्तों चलो बात करते हैं आगे चल के मेन मेन चीज़ों की, जैसे कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या लगने वाली है और कौन से डिपार्टमेंट के लिए पोस्ट निकल के आ चुकी है। तो देख सकते हैं आपकी जो पहली पोस्ट थी टेक्निकल ऑफिसर की वर्कशॉप सुप्रिटेंडेंट के लिए, तो इसके लिए यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका बी या बी टेक किया होना चाहिए, वो भी मैकेनिकल या प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में, और साथ ही साथ आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट एक्सपीरियंस में, या तो फिर आपका एम टेक किया होना चाहिए वो भी मैकेनिकल या प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में, और साथ ही साथ आपको एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों स्कूल सेक्शन या सेंटर की बात करें तो यहाँ पर जो सेक्शन है वो स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग में आपका यहाँ पे पोस्टिंग हो सकता है। दोस्तों अगली जो पोस्ट थी स्पोर्ट्स ऑफिसर की, वो अनरिजर्व कैटेगरी एक पोस्ट थी, ग्रुप ए की पोस्ट है, और इसके लिए आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए इन फिजिकल एजुकेशन में, या तो फिर master degree in sports science में होना चाहिए with at least 55% marks के साथ में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और तीसरी जो पोस्ट यहाँ पे निकली है, यहाँ पे हम लोग बात करते हैं जूनियर टेक्निकल सुप्रिटेंडेंट की, जो कि एससी के लिए एक पोस्ट थी, ओबीसी के लिए दो पोस्ट थी और अनरिजर्व के लिए दो पोस्ट थी। ग्रुप बी की पोस्ट निकल के आ चुकी है। इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री आपका होना चाहिए in science में, मतलब अगर आपने साइंस में बैचलर डिग्री किया है फर्स्ट क्लास का तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ आपके सब्जेक्ट जो है वो कंप्यूटर होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स होना चाहिए, उसमें से कोई भी एक सब्जेक्ट आपका होना ज़रूरी है। और साथ ही साथ आपका पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप ये अप्लाई कर सकते हो। देते हैं जो अगली पोस्ट है जूनियर सुपरिटेंडेंट की, उसके लिए यहाँ पर आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए मिनिमम 55% मार्क्स के साथ में विथ 8 ईयर्स रेलिवेंट एक्सपीरियंस, आपका 8 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। या तो फिर आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए विथ 55% मार्क्स के साथ में 5 साल का एक्सपीरियंस आपका होगा तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों जूनियर सुपरिटेंडेंट की टोटल जो पोस्ट थी उसमें से एक एससी की थी, एक ओबीसी की थी, सॉरी ओबीसी की दो थी, ईडब्ल्यूएस की एक, एक थी और अनरिजर्व के लिए दो पोस्ट थी। तो काफ़ी पोस्ट यहाँ पे निकल के आ चुकी थी, तो जरूर आपको अप्लाई करना चाहिए। दोस्तों अगली जो पोस्ट थी वो जूनियर सुपरिटेंडेंट राज्य भाषा के लिए निकली हुई थी, वो अनरिजर्व की एक ही पोस्ट थी और ग्रुप बी के लिए पोस्ट निकल के आ चुकी थी। तो इसके लिए आपको जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं मास्टर डिग्री इन हिंदी, आपका मास्टर डिग्री हिंदी में होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। या साथ ही साथ विथ आपका English as a subject at the degree level, आपका इंग्लिश भी डिग्री लेवल पे सब्जेक्ट होना चाहिए तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। या तो फिर आपका मास्टर डिग्री इंग्लिश में होना चाहिए, साथ ही साथ आपका हिंदी सब्जेक्ट होना ज़रूरी है, मतलब आपका इंग्लिश या हिंदी दोनों सब्जेक्ट साथ में होंगे तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आपको 55% मार्क्स भी होना चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन में, तो आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों जो अगली पोस्ट थी जो जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए निकली थी, उसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का, प्लस एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, या तो फिर डिप्लोमा होना चाहिए आपका सिविल इंजीनियरिंग का, साथ ही साथ तीन साल का आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ आपको कंप्यूटर का नॉलेज भी होना ज़रूरी है। और डिज़ायरेबल एसेंशियल हो गया। अभी डिज़ायरेबल की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं experience of working in hilly areas, अगर आपने हिली एरियाज़ में काम किया है तो आपको ज़्यादा चांसेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। दूसरा experience in construction of building works, अगर आपने कंस्ट्रक्शन लाइन में काम किया है तो भी आपको यहाँ पे चांस ज़्यादा मिल सकता है। और तीसरा दोस्तों experience of maintenance work of building S T P water supply, इसमें से अगर आपका किसी का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। दोस्तों अगली जो पोस्ट निकल के आ चुकी थी वो जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए थी, टेक्निकल के लिए, ग्रुप सी की पोस्ट थी। और उसके लिए आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका डिप्लोमा किया होना चाहिए इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स में, और साथ ही साथ तीन साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। दूसरा या तो फिर आपका बी मतलब बीएससी होना चाहिए ग्रेजुएशन विथ 55% मार्क्स, और साथ ही साथ आपका दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट डिसिप्लिन में। और दूसरा knowledge of computer office application का आपका नॉलेज होना ज़रूरी है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने का चांस ज़्यादा है। करते हैं अगली जो पोस्ट थी जूनियर असिस्टेंट की थी, और जूनियर असिस्टेंट के लिए यहाँ पर हम लोग अगर बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन तो आप देख सकते हैं बैचलर डिग्री होना चाहिए विथ 55% मार्क्स के साथ में, with computer of Sorry knowledge of computer application का, आपको कंप्यूटर एप्लीकेशन का नॉलेज होना चाहिए, विथ एटलीस्ट वन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। या तो फिर इसको और दिया गया है, मास्टर डिग्री आपका होना चाहिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ में, और साथ ही साथ आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हो जूनियर असिस्टेंट के लिए। तो दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है। कैटेगरी वाइज अगर आप इसमें बैठते हो तो आप ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, तो आप यहाँ पे ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। दोस्तों अप्लाई किस तरह से करना है तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे ऑनलाइन करनी पड़ेगी, तो आपको सारी चीज़ें ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी है, यहाँ पर कोई भी ऑफलाइन नहीं होगा, सारी चीज़ें ऑनलाइन होगी। और फ़ीस की बात करें तो चलो मैं आपको बता देता हूँ फ़ीस आपको कितनी लगने वाली है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाके आपको फ़ीस भरनी है। फ़ीस है सिर्फ सौ रुपये। आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए मंडी के खाते में ऑनलाइन स्थानांतरण के माध्यम से सौ रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। मतलब आपको सिर्फ सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस लगने वाली है। और ऑनलाइन पेमेंट के लिए आपको एस बी आई कलेक्ट का प्रावधान दिया गया है, आप एस बी आई कलेक्ट का इस्तेमाल करके ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। उसके लिए नीचे आपको शाखा का पता दिया गया है, बैंक का नाम दिया गया है, बैंक ऑफ इंडिया का, sorry State Bank of India का। नीचे खाता संख्या दी गई है, मतलब अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड भी दिया गया है, M I C R code भी दिया गया है और खाते का प्रकार कौन सा है वो भी दिया गया है। तो यहाँ पे आके आप सौ रुपये का आपका फ़ीस भर सकते हो। तो इस तरह से सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है, आप ज़रूर यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, यहाँ पे सौ रुपये फ़ीस भर दीजिए और आपका काम हो जाएगा। शायद आपको जॉब मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और अगर आप सचमुच गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिलेगा रेड कलर का, उसको दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन का उसको दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि जैसे मैं नया वीडियो बनाऊँ उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नए जॉब के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।